गुड मॉर्निंग टॉल अफ स्टुडेंट्स चैप्टर नाइन पार्ट नमबर चोधा चैप्टर नेम फोर्स और लॉज अफ मोशन देखिए मेरी तरफ से आज के वीडियो का ये लास्ट पार्ट है किसी को कुछ भी डाउट है तो पूछेगा नुमेरिकल सॉल करने कोशि कि ये प्रोब्लम सॉल करने कोशिस कीजिएगा मैं आप लोगों को हिंट दे रहा हूं ठीक है कोई डाउट आये एक्सरसाइज से रिलेटिड नुमेरिकल सॉल करते टाइम आप मेरे से पूछ सकते हैं कोई प्रोब्लम नहीं है मैं सॉल्यूशन उसका भेज दूंगा अगर ध्यान रखेगा जो नुमेरिकल है उनको सॉल करने से पहले जो पीछे का जो चैप्टर था मोशन वाला उसके अंदर जो एक्वेशन हमने यूज की थी ठीक है वो भी आप लोगों को मालूम होनी चाहिए कि जैसे वलोस्टी की रिलेशन क्या है एक्सेडरेशन के साथ में इनिशल वलोस्टी और फाइनल वलोस्टी के बीच में क्या रिलेशन है एवरेज स्पीड का फोर्मला क्या है डिस्प्लेशमेंट का फोर्मला क्या है तो यह सब चीजे आपको रिवाइज होनी चाहिए तब जाकर के इस एक्सरसाइज के अंदर कुछ ऐसे नुमेरिकल्स ह पाएंगे तो देखिए आज का जो हमारा टाइम होगा वो ज्यादा नहीं होगा छोटा सा वीडियो है मैं केवल हिंट दूँगा आपको आप ट्राइ किजिएगा तो देखिए अब महारे पास में एक अंदर्वेशन ओव मॉमेंटम से रिलेटिड भी एक और नुमेरिकल ह क्या लिखा वह 2 object of mass is 100 gram यानि की तो पहले को मास हमने 100 gram मान लिया अब यह fundamental से पहसा है इसको आपले लिख सकतीए,. 0.2 kg, सबसे important है, जो quantity given है, पहले चेक करो fundamental में है कि नहीं है, यानि कि mass kg में होना चाहिए, time second के अंदर होना चाहिए, velocity meter per second में होने चाहिए, acceleration meter per second square में होना चाहिए, force Newton में होना चाहिए, distance displacement meter में होने चाहिए, अगर हैं, तो direct solve करो, और unit उसकी लिख दीजिए, अगर नहीं है, तो सबसे पहला काम उनको fundamental में ही convert करो, तो ऐसे आप इसको पहले mass को fundamental में convert करेंगे, फिर देखिए, बोला गया कि वो along the same line के along move कर रही है, same direction में velocity given है, तो meter per second यानि कि 100 gram वाले की velocity आपको दी गई है, 2 meter per second और 200 gram वाले की 1 meter per second respectively, respectively का मतलब यही है, कि जो पहले चीज दी ओई है, यह velocity पहले वाले की है, और जो बाद में velocity दी ओई है, वो बाद वाले की velocity है, ठीक है बाद वाले object की velocity है आगे देखो क्या बोलता है कि they collide and after collision उनमें टकराव होता है उनमें टकराव के बाद the first object moves at velocity of पहले object की final velocity दे दी गई है ये determine the velocity of second object तो simple आपको जो conservation of momentum है उसका formula आपको यूज करना है that is simple formula था maua clear पहले object का mass पहले object की initial velocity प्लस दूसरे object का mass दूसरे object की initial velocity clear और फिर आपके पास में क्या था right hand side में कि पहले object का mass और पहले object की initial velocity into में दूसरे object का mass और दूसरे object की final velocity clear तो ये देखिए अगर कुछ mistake हो गई हो तो एक बार फिर से repeat कर देता हूँ मैं right hand side में जो लिखा है ma पहले object का mass va पहले object की final velocity collision के बाद ऐसे ही mb क्या है दूसरे object का mass और vb क्या है दूसरे object की final velocity after collision तो अब यहाँ पर सब values आपके पास available है values को यहाँ पर put कीजिए multiply कीजिए यहाँ पर sorry plus का निसान आएगा ठीक है values यहाँ भी put कीजिए अब यहाँ पर देखो पहले object की तो आपको दे रखी है दूसरे object की आपको find out करनी है तो आप इस equation को जब यह values put करके आप solve करेंगे तो rearrange करना बस आपको clear यह आपके पास में एक equation बनी यह MAVA जो है इधर आएगा तो minus हो जाएगा फिर MB से आप उसको divide कर दिजिएगा clear rear end का का काम करना है और काम खतम आपका बस आपका आगे देखिए next चोटा सा है कि what is the momentum of an object of mass m moving with velocity v simple formula आपको लिख वाया गया momentum का formula आपको लिख देना है कि किसी object का mass m है और वो v velocity से वो move हो रहा है तो momentum का formula आप लोगों ने देखा हुआ है कि mass into velocity तो इसमें से देख लिजिए कौन सा वो relation सही होगा इन चैरों में से तो इसको भी आप अपने आप की जिएगा आगे देखिए a batsman hits a cricket ball which then rolls on a level ground यानि कि एक समतल ground के उपर वो roll करना move करना शुरू कर देती है after covering a short distance कुछ दूरी के बाद क्या देखते है the ball comes at rest यानि कि ball रुख जाती है the ball slows to stop because ऐसा क्यों हुआ यानि कुछ दूरी के बाद ball क्यों रुख गई चार आपके पास में option है इन में से आपको बताना है कि कौन सा सही है कि the batsman did not hit the ball hard enough कि batsman ने इसको इतनी जोर से hit नहीं किया था दूसरा है velocity is proportional to the force exerted on the ball कि जो velocity है वो force के directly proportional है और there is force on ball opposing the motion कि बोल पर कुछ ऐसा force लग रहा है कि वो उसका oppose कर रहा है कि यह option सही है या फिर option no.4 there is no unbalanced force on the ball so the ball would want to come on come to rest कि यह option सही है तो आपको देखना है कि ABCD में कौन सा option सही है फिर भी कोई doubt आए तो पूछिएगा thanks for watching the video Monday से हम नया chapter शुरू करेंगे आपके पास में आज का time है और कल का time है कोई problem हो तो जरूर पूछिएगा